Hey guys, welcome to Success Galore. Success Galore में आपका हार्दिक स्वागत है। गाइस, आज हम इस वीडियो में क्या करेंगे, आज हम आज के दिन के यानी कि 14 फरवरी के Daily Current Affairs करेंगे। गाइस, अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया then please subscribe the channel and hit the bell icon. But before we begin, आपको आज इस क्वेश्चन का आंसर देना है और इसका आंसर आपको इस वीडियो में मिलेगा। क्वेश्चन क्या है? Who has recently been appointed as the new CEO of Tata Motors? हाल ही में टाटा मोटर्स के नए सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? मार्क लिटोल्सला या फिर ग्विंटर बटसेक या N Chandrasekaran. Answer me in the comment section और आपको इसका आंसर इस वीडियो में मिल जाएगा। चलिए आज के मोटिवेशन के साथ शुरुआत करते हैं। आज का मोटिवेशन क्या है? Whether you think you can और you think you can not, you are right. अगर आप सोचते हैं कि आप किसी काम को कर सकते हैं तो भी आप सही सोच रहे हैं, अगर आप सोचते हैं कि, कि आप उस काम को नहीं कर सकते तो भी आप एकदम सही सोच रहे हैं। ऐसा बोला है हेनरी फोर्ड ने और ये एकदम सही बात है। चलिए आज के पहले क्वेश्चन के साथ शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो का। <clears throat> Name the former European Central Bank chief who became the new prime minister of Italy. उस पूर्व यूरोपीय सेंट्रल सॉरी यूरोपीय सेंट्रल बैंक के पूर्व प्रमुख का नाम बताइए जो इटली के नए प्रधानमंत्री बने। सर्जियो मैटरेला, ग्यूसेपे कॉन्टे या फिर कैमियो बेंसो डी कवर या फिर Mario Draghi. So correct answer है इसका option number D, Mario Draghi बने हैं कौन? नए प्राइम मिनिस्टर ऑफ इटली। अगर हम इटली की बात करें तो रोम यहाँ की कैपिटल है और जो सर्जियो मैटरेला हैं, जो कि ये ऑप्शन नंबर ही हैं, ये यहाँ के प्रेसिडेंट हैं। ये वो पूर्व जो ग्यूसेपे कॉन्टे हैं, ये वो पूर्व प्राइम मिनिस्टर हैं जिनके इस्तीफे के बाद अब मारियो ड्रॉगी को क्या बनाया गया है? Prime minister. और अगर हम बात करें कैमिलो बेंसो डी कैवोर, तो ये फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर हैं इटली के। चलिए इसके बारे में देख लेते हैं। ये the guardian का आर्टिकल है, ये है मारियो और ये है कॉन्टे जी। ठीक है, आप इससे एक बार गो थ्रू कीजिए। चलिए इटली को देख लेते हैं, सॉरी हाँ इटली को देख लेते हैं। ये है हमारा प्यारा भारत और अगर हम इससे नॉर्थ वेस्ट की साइड जाएंगे तो ये है इटली। ठीक है, चलिए इसको बड़े मैप पर देख लेते हैं एक बार। ये है इटली और रोम यहाँ की क्या है? कैपिटल। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, who is set to become the next Director General of International Solar Alliance? ISA के अगले महानिदेशक बनने के लिए कौन तैयार हैं? अजय मिश्रा, अजय माथुर, अजय ठाकुर या फिर Ajay Tyagi. So option number B Ajay Mathur is the right answer. Ajay Mathur बनने वाले हैं क्या? महानिदेशक, महानिदेशक किसके? अंतरराष्ट्रीय सौर संगठन गठबंधन के। ऐसा क्या हुआ, जो मॉरिशस के जो पार्टिसिपेंट थे उस, उन्होंने मॉरिशस ने उनका नाम वापस ले लिया। उसके बाद अजय माथुर अब महानिदेशक बनने के लिए तैयार हैं अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन के। ये हैं अजय माथुर जी और ये the mint का आर्टिकल है, आप इसे एक बार गो थ्रू कीजिए। अच्छा, अगर हम अजय माथुर की बात करें तो जो अजय माथुर हैं वो मेंबर हैं किसके, जो प्राइम मिनिस्टर की काउंसिल है क्लाइमेट चेंज की, उसके ही वो क्या हैं, मेंबर हैं। और उससे पहले वो डायरेक्टर जनरल थे किसके, ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी के। चलिए आगे चलते हैं। Recently with which among the following Jammu and Kashmir join hand to for impact based flood forecasting. हाल ही में निम्नलिखित में से किसके साथ जम्मू कश्मीर ने प्रभाव आधारित बाढ़ पूर्वानुमान के लिए हाथ मिलाया है? हाथ मिलाया है Indian space agency, Israeli space agency, UK यानी कि यूनाइटेड किंगडम स्पेस एजेंसी या फिर चाइनीज स्पेस एजेंसी। सो इसका करेक्ट आंसर है option number C, United Kingdom space agency के साथ हाथ मिलाया है। और ये मनोज सिन्हा जी हैं वहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर। इकोनॉमिक्स टाइम्स का ये आर्टिकल है, आप इससे एक बार गो थ्रू जरूर कीजिए। अगला क्वेश्चन है, who is all set to become the leader of the opposition in Rajya Sabha as incumbent leader incumbent Ghulam Nabi Azad term end on February 15, यानी कि कल के दिन गुलाम नबी आज़ाद का टर्म खत्म हो जाएगा, जो कि अभी राज्यसभा में विपक्ष के नेता हैं। तो उसके बाद अगला विपक्ष का नेता कौन बनेगा निम्नलिखित में से? साक्षी थरूर, मल्लिकार्जुन खड़गे, सलमान खान या फिर प्रेम जी पटेल। सो इसका करेक्ट आंसर है option number B, Mallikarjun Kharge अब बनेंगे कौन, राज्यसभा के नेता विपक्ष। ये है मल्लिकार्जुन खड़गे, ये द हिंदू का आर्टिकल है, आप इसे गो थ्रू जरूर कीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, When has Indian National Women Day been recently, uh, sorry, been celebrated recently? हाल ही में भारतीय राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया गया? 13 फरवरी, 14 फरवरी, 15 फरवरी या फिर 16 फरवरी। सो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 15 फरवरी को ये मनाया गया था, जिस दिन सरोजनी नायडू की बर्थ एनिवर्सरी मनाई गई थी, यानी कि 142वीं जो बर्थ एनिवर्सरी बनाई गई थी, मनाई गई थी सरोजनी नायडू के, उन्हीं के दिन क्या मनाया जाता है, राष्ट्रीय महिला दिवस, भारतीय राष्ट्रीय महिला दिवस। अगर हम सरोजनी नायडू की बात करें तो उन्हें और क्या बोला जाता है, उन्हें भारत कोकिला या फिर नाइटिंगेल ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि वो जो पोएम लिखती थी उसकी वजह से उन्हें जाना जाता है। ये इंडिया टुडे का आर्टिकल है, आप इससे एक बार गो थ्रू जरूर कीजिएगा। अच्छा, अगर हम सरोजिनी नायडू की बात करें तो वो फर्स्ट बीमन गवर्नर थी कहाँ की, यूनाइटेड प्रोविंस, जिसको कि आज हम उत्तर प्रदेश के नाम से जानते हैं। और आज के टाइम में गवर्नर कौन है? आज के टाइम में वहाँ की गवर्नर है आनंदीबेन पटेल, जो कि मध्य प्रदेश की भी गवर्नर हैं। अगला प्रश्न है, in which state Tesla is going to set up its electric car manufacturing plant? Tesla किस राज्य में अपनी इलेक्ट्रिक कार विनिर्माण संयंत्र को स्थापित करने जा रहा है? कर्नाटका, महाराष्ट्र, गुजरात या फिर तमिलनाडु? सो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, कर्नाटका। कर्नाटका के जो सीएम है वाई एस येदियुरप्पा, उन्होंने ये इन्फॉर्मेशन दी है कि टेस्ला अपनी इलेक्ट्रिक कार विनिर्माण संयंत्र कर्नाटका में स्थापित करने जा रहा है। अगर हम कर्नाटका की बात कर रहे हैं तो कर्नाटका के जो सीएम हैं वो हैं बी एस येदियुरप्पा, बाजूभाई बाला वहाँ के गवर्नर हैं और बेंगलुरु वहाँ की कैपिटल है। अगर हम महाराष्ट्र की बात करें, मुंबई यहाँ की कैपिटल है, उद्धव ठाकरे यहाँ के गवर्नर हैं और भगत सिंह कोश्यारी यहाँ की, सॉरी उद्धव ठाकरे यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं और भगत सिंह कोश्यारी यहाँ के गवर्नर हैं और भगत सिंह कोश्यारी यहाँ के अलावा गोवा के भी गवर्नर हैं। अगर हम गुजरात की बात करें, आचार्य देवव्रत यहाँ के गवर्नर हैं, विजय भाई रूपानी यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं और गांधीनगर यहाँ की कैपिटल है। अगर हम तमिलनाडु की बात करें तो चेन्नई यहाँ की कैपिटल है, बनवारी लाल पुरोहित यहाँ के गवर्नर हैं और थीरू एदापद्दी के पालिन स्वामी यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। चलिए इसके बारे में देख लेते हैं। ये है एलन मस्क जो कि टेस्ला के ऑनर हैं, ठीक है, और ये आर्टिकल आप इससे गो थ्रू जरूर कीजिएगा। चलिए आगे चलते हैं। कर्नाटका की अगर हम बात करें तो कर्नाटका ये है भारत में, ठीक है। अगर हम कर्नाटका के, कर्नाटका किन राज्यों के साथ अपनी सीमा शेयर करता है, अगर हम उसकी बात करें तो यहाँ पर ये करता है गोवा के साथ, ठीक है। इसको हमेशा याद रखना कि ये छोटा है तो हम मिस कर जाते हैं। गोवा के साथ शेयर करता है, महाराष्ट्र के शेयर कर, साथ शेयर करता है, तेलंगाना के साथ शेयर करता है, आंध्र प्रदेश के साथ शेयर करता है और यहाँ पर ये करता है तमिलनाडु और इस जगह केरला के साथ ये शेयर करता है। चलिए अगला प्रश्न है जो कि आज का क्वेश्चन जो मैंने आपसे पूछा था, Who has recently been appointed as the CEO of Tata Motors? Tata Motors के हाल ही में नए सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? मार्क लिल्टोस्ला, ग्विंटर बटसेक या फिर एन चंद्रशेखरन या पी बी बालाजी। सो इसका करेक्ट आंसर है option number A, Mark Liltosla को अब नए सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है, क्योंकि जो ग्विंटर बटसेक थे जो कि अभी तक सीईओ थे उन्होंने क्विट करने का डिसीजन लिया है। तो अब मार्क लिल्टोस्ला को नए सीईओ के रूप में टाटा मोटर्स में बनाया गया है। अगर हम एन चंद्र एन चंद्रशेखरन की बात करें तो ये चेयरमैन है टाटा मोटर्स के, और अगर हम पी बी बालाजी की बात करें तो ये सीएफओ यानी कि चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर है किसके, टाटा मोटर्स के। <clears throat> ये है मार्क लिल्टोस्ला और ये टाइम्स ऑफ इंडिया का आर्टिकल है, आप इससे गो थ्रू जरूर कीजिएगा। अगला प्रश्न है, Exim, recently Exim Bank has announced to give 400 million dollar to which country? हाल ही में एग्जिम बैंक ने किस देश को 400 मिलियन डॉलर देने की घोषणा की है? श्रीलंका, मालदीव, बांग्लादेश या फिर पाकिस्तान। तो एग्जिम बैंक की अगर हम बात करें तो Export and Import Bank of India इसका नाम है और मालदीव को ये 400 मिलियन डॉलर देने की घोषणा की है। अगर हम इन कंट्रीज़ की बात कर रहे हैं तो एक बार इनके प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर के बारे में जान लेते हैं। मालदीव की अगर हम बात करें तो मालदीव की जो कैपिटल है वो है माले और जो प्रेसिडेंट यहाँ के वो हैं इब्राहिम मोहम्मद सोलिह, ठीक है, वो यहाँ के प्रेसिडेंट है। माल और मालदीवियन रुफिया यहाँ की क्या है करेंसी। अगर हम श्रीलंका की बात करें तो कोलंबो यहाँ की कैपिटल है, कोलंबो यहाँ की जुडिशियल और एग्जीक्यूटिव कैपिटल है और श्री जयवर्धने पुराकोटे यहाँ की लेजिस्लेटिव कैपिटल है। गोटाबाया राजपक्षे यहाँ के प्रेसिडेंट है, महिंद्रा राजपक्षे यहाँ के प्राइम मिनिस्टर और श्रीलंकन रुपी यहाँ की करेंसी है। अगर हम बांग्लादेश की बात कर रहे हैं तो शेख हसीना यहाँ की प्राइम मिनिस्टर है, अब्दुल हमीद यहाँ के प्रेसिडेंट है, ढाका यहाँ की कैपिटल और लार्जेस्ट सिटी है और टाका यहाँ की करेंसी है।
अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान की अ, पाकिस्तान की जो प्रेसिडेंट है वो है अब्दुल सॉरी आरिफ अलवी, और जो यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं वो हैं इरफान खान, और इस्लामाबाद यहाँ की कैपिटल है और कराची यहाँ की लार्जेस्ट सिटी है। अगर हम इसकी करेंसी की बात करें तो पाकिस्तानी रुपी यहाँ की करेंसी है। चलिए इसके बारे में जान लेते हैं। ये एग्जिम बैंक जो 400 मिलियन डॉलर दे रहा है मालदीव को, उसके बारे में ब्रीफ है, आप इससे एक बार गो थ्रू जरूर कीजिएगा, ठीक है। अब हम मालदीव की लोकेशन देख लेते हैं। तो अगर इंडिया के नॉर्थ में जाएंगे, ठीक है, तो यहाँ पर ये छोटा सा जो आई आइलैंड नेशन है वो है मालदीव, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, recently in which state has defence minister Rajnath Singh inaugurated the Jalabhishekam campaign. हाल ही में किस राज्य में रक्षा मंत्री ने रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने जलाभिषेकम अभियान का उद्घाटन किया है? मध्य प्रदेश, उड़ीसा, गुजरात या फिर केरला। सो इसका करेक्ट आंसर है option number A, Madhya Pradesh. Madhya Pradesh में जलाभिषेकम अभियान का उद्घाटन किसने किया है? राजनाथ सिंह ने, ठीक है। इसके अंतर्गत सत्तावन हजार, ठीक है, वो पानी के लिए जो स्कीम लॉन्च करेंगे वो इसी के अंदर करेंगे, वाटर के लिए जो स्कीम लॉन्च करेंगे वो इसी के लिए करेंगे। अगर हम मध्य प्रदेश की बात करें तो शिवराज सिंह चौहान यहाँ के कौन है? चीफ मिनिस्टर हैं, और जैसा कि मैं बता चुका हूँ आनंदीबेन पटेल यहाँ की गवर्नर हैं, ठीक है, और भोपाल यहाँ की कैपिटल है। अगर हम उड़ीसा की बात करें तो प्रोफेसर गणेशी लाल यहाँ के गवर्नर हैं, नवीन पटनायक यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं और भुवनेश्वर यहाँ की कैपिटल है। गुजरात में बाजू भाई सॉरी गुजरात में आचार्य देवव्रत यहाँ के गवर्नर हैं और जो गांधीनगर है वो यहाँ की कैपिटल है। और अगर हम यहाँ के चीफ मिनिस्टर की बात करें तो वो है विजय भाई रूपानी। केरला की अगर हम बात करें तिरुवनंतपुरम यहाँ की कैपिटल है, पिनराई विजयन यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं और आरिफ मोहम्मद खान यहाँ के गवर्नर हैं। ये ऑल इंडिया रेडियो का आर्टिकल है, आप इसे एक बार गो थ्रू जरूर कीजिएगा। जो सत्तावन हज़ार वाटर स्ट्रक्चर लॉन्च कर रहे हैं वो इसी स्कीम के जो जलाभिषेकम जलाभिषेकम कैंपेन है उसी के अंदर लॉन्च कर रहे हैं। कौन? राजनाथ सिंह, जो कि डिफेंस मिनिस्टर हैं किसके? भारत के। चलिए तो यहाँ पर ये है मध्य प्रदेश, ठीक है, और ये बड़े मैप पर मध्य प्रदेश है, भोपाल यहाँ की राजधानी है। चलिए अगला प्रश्न है, which state has announced to set up unique museum themed on dacoits. किस राज्य ने एक अनोखा संग्रहालय एक अनोखा संग्रहालय स्थापित करने की घोषणा की है जो कि डकैतों पर आधारित है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान या बिहार। सो अगेन मध्य प्रदेश ने यह घोषणा की है कि वो डकैतों पर आधारित एक संग्रहालय बनाएगा, यानी कि एक म्यूजियम बनाएगा। उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करें तो आनंदीबेन पटेल यहाँ की गवर्नर हैं, जो कि मध्य प्रदेश की भी गवर्नर हैं। उत्तर प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर हैं वो हैं yogi adityanath, लखनऊ यहाँ की कैपिटल है। मध्य प्रदेश की कैपिटल भोपाल है, शिवराज सिंह चौहान यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं और आनंदीबेन पटेल यहाँ की गवर्नर हैं। राजस्थान की जो चीफ मिनिस्टर है वो है अशोक गहलोत, जयपुर यहाँ की राजधानी है, कैलाश मिश्र यहाँ के गवर्नर हैं। बिहार के जो गवर्नर हैं वो है नीतीश कुमार सिंह, सॉरी बिहार के जो चीफ मिनिस्टर हैं वो है नीतीश कुमार सिंह, पटना यहाँ की कैपिटल है और फागू चौहान यहाँ की गवर्नर है।
ये द न्यू इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल है और आप इसे एक बार गो थ्रू जरूर कीजिएगा। चलिए, ये मैं आपको दिखा चुका हूँ मध्य प्रदेश की लोकेशन। अच्छा, अगर हम बात करें कि मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश किन स्टेट्स के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करता है, तो वो उत्तर प्रदेश के साथ करता है, उत्तर प्रदेश के साथ करता है, राजस्थान के साथ करता है, यहाँ पर ये गुजरात के साथ करता है, इस जगह ये महाराष्ट्र के साथ करता है, ठीक है, और यहाँ पर ये छत्तीसगढ़ के साथ करता है, और इस जगह उड़ीसा, और फिर यहाँ पर अगर हम आ जाएं, ठीक है, तो यहाँ पर ये थोड़ी सी बाउंड्री किसके साथ शेयर करता है, अगेन उत्तर प्रदेश और किसके साथ करेगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। Which state has recently trained paperless assembly. अच्छा, अगर हम पेपरलेस की बात करें तो अभी हाल ही में पेपरलेस बजट लॉन्च हुआ है, वो किसने किया है और वो फर्स्ट टाइम हुआ है इंडिया में, तो वो किया है Nirmala Sitaraman ने। वो पहली फाइनेंस मिनिस्टर हैं जिन्होंने पेपरलेस बजट पेश किया है। अब प्रश्न पर आते हैं, हाल ही में किस राज्य ने पेपरलेस विधानसभा सत्र के लिए प्रशिक्षण दिया है? कर्नाटका, गोवा, मेघालय या उत्तर प्रदेश? तो इसका करेक्ट आंसर है उत्तर प्रदेश ने हाल ही में पेपरलेस असेंबली सेशन के लिए ट्रेनिंग दी है। अगर हम कर्नाटका की बात करें तो मैं आपको बता चुका हूँ बी एस येदियुरप्पा यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं, वाजूभाई वाला यहाँ के गवर्नर हैं और बेंगलुरु यहाँ की कैपिटल है। अगर हम गोवा की बात करें तो कि जो कि महाराष्ट्र के भी गवर्नर हैं वही गोवा के गवर्नर हैं भगत सिंह कोश्यारी, और प्रमोद सावंत यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं और पणजी यहाँ की कैपिटल है। अगर हम मेघालय की बात करें, शिलोंग यहाँ की कैपिटल है और कॉर्नाड कोंकाल सांगमा यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं और सत्यपाल मलिक यहाँ के गवर्नर हैं। चलिए, ये ऑल इंडिया रेडियो का आर्टिकल है, आप इससे गो थ्रू जरूर कीजिएगा। चलिए, उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करें तो उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है, ठीक है, और ये नेपाल के साथ अपनी बाउंड्री भी शेयर करता है। अगर हम स्टेट्स की बात करें तो ये बिहार के साथ करता है, झारखंड के साथ करता है और इस जगह ये छत्तीसगढ़ के साथ करता है और यहाँ पर ये करता है मध्य प्रदेश, इस जगह राजस्थान, यहाँ पर ये हरियाणा, इस जगह यहाँ पर ये दिल्ली के साथ करता है और थोड़े से पोर्शन के लिए ये करता है हिमाचल प्रदेश और बाकी बाउंड्री ये करता है Uttarakhand के साथ शेयर। चलिए अगला प्रश्न है, at which centre ISRO recently sorry at which centre recently ISRO tested satellites developed by private sector for the first time. पहली बार प्राइवेट सेक्टर ने जो सैटेलाइट डेवलप की है उनको इसरो अपने सेंटर में टेस्ट कर रहा है, तो आपको उस सेंटर का नाम बताना है। क्या वो विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर है या फिर U R Rao satellite space centre या स्पेस एप्लीकेशन सेंटर या Satish Dhawan space centre. So correct answer है at U R Rao satellite centre. वो जो प्राइवेट सेक्टर ने जो सैटेलाइट डेवलप की हैं और वो जो दो प्राइवेट सेक्टर की सैटेलाइट्स हैं, जो जो दो प्राइवेट सेक्टर हैं वो है स्पेस किड्स इंडिया और पिक्सेल, उनकी सैटेलाइट को ये टेस्ट कर रहा है कहाँ पर, U R Rao satellite centre. अगर हम इसरो की बात करें तो के सिवान यहाँ के चेयरमैन हैं, ठीक है, और ये जो बाकी तीन सेंटर्स हैं ये भी इसरो के ही सेंटर्स हैं। चलिए इसके बारे में देखते हैं। ये हिंदुस्तान टाइम्स का आर्टिकल है, आप इससे गो थ्रू जरूर कीजिएगा।
अगला प्रश्न है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, recently which Indian short film made it to top ten list for Oscar Oscar sorry हाल ही में किस भारतीय लघु फिल्म ने ऑस्कर में के लिए शीर्ष दस की सूची में जगह बनाई है? टिट्टू, बिट्टू, पिट्टू या सिट्टू? तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बिट्टू, जो शॉर्ट फिल्म है जो कि दो गर्ल्स के ऊपर आधारित है, उसने ये दस में शीर्ष टेन में टॉप टेन में जगह बनाई है। ये उसी बिट्टू शॉर्ट फिल्म का एक स्नैप है और ये हिंदुस्तान टाइम्स का आर्टिकल है। करिश्मा दुबे की जो शॉर्ट फिल्म है बिट्टू, उसने टॉप टेन में अपनी जगह बनाई है, ठीक है। बाकी कौन है? बाकी इसमें ताहिरा कश्यप हैं जो राइटर हैं, बाकी एकता कपूर और गुनीत मुंगा ने भी डायरेक्शन किया है। अगर हम ताहिरा कश्यप की बात करें तो ताहिरा कश्यप आयुष्मान खुराना की वाइफ हैं, जिनको अभी हाल ही में कैंसर हुआ था, ठीक है। एकता कपूर को हर कोई जानता होगा। चलिए आगे चलते हैं। चलिए अब हम कल के प्रश्नों की बात कर लेते हैं। अगर हम कल के प्रश्नों की बात करें तो हमने पूछा था आपसे कि जो इसराइल है वो किस कॉन्टिनेंट में आता है, यानी कि इसराइल किस महाद्वीप में आता है। तो इसका करेक्ट आंसर है इसराइल जो है वो एशिया कॉन्टिनेंट में आता है, ठीक है। बट मैंने वो आपसे इसलिए पूछा था क्योंकि इसराइल है जो कि ये है, ठीक है, तो ये यहाँ पर अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के पास है और ये जो है ये है यूरोपियन कॉन्टिनेंट, ठीक है। तो वो उन दोनों के बीच में आता है, उन तीनों के बीच में आता है, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट, एशियन कॉन्टिनेंट और किसके, यूरोपियन कॉन्टिनेंट के बीच में। अगर हम इस समुद्र की बात करें तो यह है मेडिटेरेनियन सी। अगर हम इसराइल की बात करें, ठीक है, तो तेल अवीव यहाँ की कैपिटल है according to many countries including Israel too. अगर हम भारत की बात करें तो भारत के मुताबिक तल अवीव है यहाँ की कैपिटल। I am sorry मैंने थोड़ा सा मिस्टेक कर दिया। इसराइल के मुताबिक जो वहाँ की कैपिटल है वो है जेरूसलम और इंडिया के अकॉर्डिंग वहाँ की जो कैपिटल है वो है तेल अवीव। यूएस के साथ ही काफ़ी सारी कंट्रीज़ हैं जो इसराइल की कैपिटल मानते हैं, कहाँ, जेरूसलम में। लेकिन काफ़ी सारी कंट्रीज़ हैं जो तल अवीव को तेल अवीव को वहाँ की क्या मानती है, कैपिटल, ठीक है, क्योंकि जो जेरूसलम है वो अभी एक कॉन्फ्लिक्ट का पार्टिकल है जिसे हम पैलेस्टाइन कॉन्फ्लिक्ट बोलते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। बाकी मैंने आपसे कुछ और क्वेश्चन पूछे थे। अगर हम अजय त्यागी की बात करें, ठीक है, अजय त्यागी के बारे में पूछा था, और क्या पूछा था मैंने आपसे, प्रवीण सिन्हा के बारे में पूछा था और शशिकांत दास के बारे में पूछा था, नितिन गडकरी के बारे में पूछा था, ठीक है, और आई थिंक मैंने बी के सिंह के बारे में पूछा था, ठीक है। चलिए इनके बारे में बता देता हूँ। अगर मैं नितिन गड नितिन गडकरी की बात करूँ, ठीक है, तो ये मिनिस्टर हैं रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवे के। उसके अलावा ये एमएसएमई के भी मिनिस्टर हैं, यानी कि micro small and medium enterprises. B K Singh जो है वो स्टेट मिनिस्टर हैं किसके, रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवे के। अगर हम अजय त्यागी की बात करें तो ये सेबी के चेयरमैन हैं। प्रवीण सिन्हा जो है वो डायरेक्टर हैं सीबीआई सीबीआई के, जिन्हें हाल ही में अपॉइंट किया गया है, तो इस पर क्वेश्चन आ सकता है, तो आप प्रवीण सिन्हा को याद जरूर रखिएगा, ठीक है।
प्रवीण सिन्हा कौन है? Director of CBI. अगर हम शशिकांत दास की बात करें तो वो कौन है? RBI के चेयरमैन। ठीक है, चलिए। So guys this is the end of this video. अगर आपको, आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो, अच्छी लगी हो, then please like the video and share the video. And guys अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया then please subscribe the channel and hit the bell icon. चलिए मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, God bless you all.